हिमाज़िल प्रुदेश में घरीलू हिंसा कו लेकर महला आयोग की तरफ से विभिन्न विभागों के सन्यक्त तत्वाधान में कारिशाला का एजिन किया गया मौके पर पुले ससामाजिक निया एवं आदिकारिता महिला एवं बालविकास विभाग समय तन्य विभागों के अदिकारी भी कारिशाला में मौझूद रहे आज ही जो कारिशाला है यह हमारा जो Domestic Violence Act है उसके बारे में हमारे CDPOs, DPO, DPO के अंडर CDPOs हैं हमारे Protection Officers है उनकी ट्रेनिंग के लिए है क्योंकि घरेलियु इंसा के जब केस आते हैं तो वो हमारे Protection Officers याने के संद्रक्शन अधिकारी जो की Supervisors है उनके बास आते हैं उनको इसके बार में कितनी जानकारी है उनकी जानकारी बढ़ाने के लिए इस बैसिकली फॉर Capacity Building of Stakeholders जो हमारे Stakeholders हैं पुलीस है और फेल्फेर विपाफ की हमारे जो अधिकारी है उनकी ट्रेनिंग के लिए महिलायों की अधिक्षा डेजी ठाकुर ने कहा कि घरेलू हिंसा के मामले जब सामने आते हैं तो सबसे पहले Protection Officer के ध्यान में ये मामले लाए जाते हैं कहा कि रास्ते महिलायों के साथ वहलकर इंप शिबरो का हाईजन किए जा रहा है कि प्रदेश के हर जबह में महिलाओं को तूरेत निया मिल सके इसी को लेकर प्रत्टेग ज्ला में इस तरह की का रिशाला का है जिन किया जा रहा है